हेलो दोस्तों अब सभी का स्वागत है हमारी अन्बोक्सिंग आ रहा है हम चैनल में दोस्तों आज हम अन्बोक्सिंग करेंगे ओप्टिफाइ कालर कॉंटेट लैंज तो चलिए वीडियो के ओर हेलो फ्रेंज आप सब कैसे हो फ्रेंज यह पैकेज जिसके अंदर है ओफ्टिफाइ कालर कॉंटेट लैंज जिसको मैं ने फिलिपकार्ट से बाई किया है इसी content lens को आफ खरीदना चाहते हैं तो इसके link जो है description मिल जाएगा link पर click करके इससे आफ खरीज सकते हो यह zero power एक content lens है दोस्तो और तीन color में मैंने जिसको है इसको मंगवाया है और कहाईस यह है optify liquid जिसके मदद से अफ lens को आराम से लगा सकते हो और दोस्तो इस content lens को आफ एक महीने तक जो है इसको use कर सकते है उसके बाद इसको use कर गए तो थोड़ा आपको problem होगा यह जो है lens रखने के लिए दिया गया है और दोस्तो lens जो होता है उप पहले कोई left right नहीं लिखा होता पर उसको जो है आप एक बार use करने के बाद तो left right हो जाता है तो left right उदर में लिखा है उससे सबसे उदर में रख देना और दोस्तो lens को package से खोलने के बाद जो है इसको explain date शुरू हो जाता है और एक महीने तक इसका explain date रहता है package से खोलते वक्त इसको आराम से खोलिए धियान रखे liquid जो है गिरिना जाए हमने जो है package से आराम से lens को निकल लिया lab site में इसको रख दिया हमने और अभी right वाले में जिसमें रखेंगे वो खोल रहे है आराम से खोलिए गए यह जो होता है बहुत हाड होता है इसको खोलने में आपको थोड़ा बहुत ताकात लग जाएगा इदर में और एक important बात अब जब भी इसको use करने जा रहे हो आपके हाथ को साबुन से अच्छी तरह से धोलेना और फ्रेंस इसको लगाते हुआ आप दो बुन्द liquid से आपके हाथ में रखकर इसको अच्छी तरह से रगड के दोना है और इसको आप सामनी की तरफ जूक के लगाने में आपको दिक्कत होगी पीछी की तरफ हिल के अप जो इसको आराम से लगा सकते हो और आख में लेंस को डालने के बाद आख को बंद करके चारो तरह आख को गुमाई ये अच्छी तरह से फीट हो जाएगा और जब आखों से लेंस को निकालोगे निकालने के बाद लेंस को दो बूंद liquid से अच्छी तरह से रगड के उसको साफ करना है उसके बाद जो डबा होता है लेफ राइट डिका हुआ उसमें राइट वाला राइट में रख देना है और लेफ वाला लेफ में रख देना है तो मेरे प्यारे फ्रेंस में आशा करता हुई वीडियो को पस्त नहीं होगी और इस वीडियो के अंदर आपका कोई सवाल सुजह भे तो नीचे कॉमेंट करना मत भूलना और आप हमारी चैनल में नया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंस हेवे नजडे